उसकी लगाता निग्रानी करनी है उसमें रोज आपको जाना है और देखना है अगर आपको दिखाई देता है कि कीड़ों का हमला हो रहा है कीड़े पाए जारहे हैं उसमें और फ़सल को आपकी नुकसान कर रहे हैं तो उनका झाइन दरूरी हो जाता है इसके लिए अप दोमनीलीटर लीटर पानी घोल बना लें और ऐसा आप शाट से सतर लीटर गोल बना लें और जो नर्सरी के 1000 वर्ग मीटर छेतर के लिए पर्याप्त होगा जो संस्तुती मैंने अभी बताई हैं वो सारी की सारी आपके 1000 वर्ग मीटर छेतर के लिए जैसे अभी हर्वी साइड बताया या घास मानने की दवाई बताई वो भी एक हजार वर्ग मीटर छेतर के लिए बताई गई है इसी परकार किसान भाईयों धान की जो पोध है उसमें कभी-कभी निमेटोड या सूत्रक्रमी की भी समस्य आ जाती है तो सूत्रक्रमी करते क्या है कि यह पोधे की जड़ों में आ जाते हैं और उसमें आके बैठ जाते हैं यह चोटे-चोटे नन्ने-नन्ने सफेद रंग के कीड़े जैसे होते हैं और फिर जो धान की पोध है उसमें गाठे भी बना सकते हैं और पोध की बढ़भार रुख जाती है पोध हमारी पीली प प्रती 1000 वर्ग मीटर चेतर में बुर्काव कर दें तो निमेटोड या सुद्र कमी का भी नियंतर हो जाएगा। इसी पिरकार कई बार जो धान की नर्सरी है उसमें बीमारिया भी आ जाती है। खास करके कुछ किस्मों में जो बकानी रोग है, बकानी रोग आ सकता है। पतली रह जाती है। तो आपको कोशिश यह करनी है कि इस तरह के जो प्रभावित पोदे हैं, बकानी से प्रभावित पोदे हैं, उनकी आप रोपाई ना करें। अपने नर्सरी छेतर में देख लें, जहां-जहां जिन-जिन हिस्सों में इस तरह के लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं, उन पोदों का या उस पोद का आप रोपाई के लिए प्रियोग ना करें। आपको स्वस्थ पोद की रोपाई करनी है। अगर सारी की सारी नर्सरी आपकी बकानी रोक से प्रभावित हो गई है, तो इसको आप तुरंट नस्ट कर दें, और किसी दूसरी जगह पर अभी भी समय है, आप धान की नर्सरी तयार कर सकते हैं। हाँ, अगर आपको लगता कि कुछी पोदे प्रभावित हैं बकानी से, तो जो बाकी आपके स्वस्थ पोदे हैं, उनकी अगर आप रोपाई कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको पोद को बावस्टीन के घोल में डूबो कर रखना है। इसके लिए आप बावस्टीन का दशमलव एक प्रतिशत का घोल बना सकते हैं, जिसमें आपको एक ग्राम बावस्टीन लेनी हैं और एक लीटर पानी। इस दर से आप घोल बना सकते हैं अपनी जरुवत के हिसाब से और धान की पोद जब आप रोपाई करेंगे उखाड़ने के बाद इस घोल में लगो आदा से एक घंटा तक कम से कम उसमें डूबो कर रखें और उसके बाद अगर आप रोपाई करेंगे तो बकानी रोग के प्रवाब को कम किया जा सकता है